एक जंगल में ढेर सारे पेड़ और पौधे थे। वो जंगल हरा भरा था। वो जंगल बहुत शांत और सुंदर था। उस जंगल में एक सनी नाम का चिड़ा अपनी माँ के साथ रहता था। वो चिड़िया बहुत गरीब थी। वो अपना गुजारा लकड़ियाँ काट कर करती थी। एक दिन सनी की माँ जंगल को लकड़ियाँ काटने जाती है। इस लकड़ियों को बेचकर घर के लिए कुछ राशन ले आऊंगी। मेरा बेटा इतना बड़ा हो गया है, पर अभी तक बच्चे के जैसा खेलता है। क्यों ना आज मैं इस लकड़ियों को सनी को देकर उसी के हाथों से राशन मंगाऊं। कभी ना कभी तो सनी को एक जिम्मेदारी तो उठानी पड़ेगी। क्यों ना आज से शुरुआत करूं। बेटा सनी, इन लकड़ियों को बेचकर घर के लिए राशन ले आओ। आज मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है।
क्या हुआ माँ, आपकी तबीयत को? आप बुलबुल मौसी के पास जाकर कुछ दवाई ले आओ ना।
नहीं बेटा, थोड़ा सा थकान महसूस हो रहा है। कुछ देर आराम कर लूंगी तो ठीक हो जाऊंगी। अब तुम जाओ।
ठीक है माँ।
सनी उन लकड़ियों को मार्केट ले जाता है, मगर सनी कभी भी लकड़ियाँ बेचने नहीं गया था। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो लकड़ियाँ बेचे तो कहाँ बेचे।
अरे मम्मा ने तो मुझे लकड़ियों को बेचकर घर के लिए राशन लेने को कहा है, मगर मम्मा ने मुझे ये नहीं बताया कि इन लकड़ियों को मैं कहाँ बेचूं और राशन कहाँ से लूं। यहाँ एक सब्जी की दुकान है, मैं वहीं जाकर पूछता हूँ। कबूतर अंकल, ये लकड़ियाँ मैं अपने घर से लेके आया हूँ और मैं ये लकड़ियों को बेचना चाहता हूँ। इस मार्केट में मैं ये लकड़ियों को कहाँ बेचूं? अरे सुबह सुबह तंग मत करो, पहले ही दुकान पर सब्जियाँ बिक नहीं रही है, चलो जाओ यहाँ से।
फिर वो वहाँ से चला जाता है। सनी एक राशन की दुकान पर जाता है।
कालू अंकल, अगर मैं इन लकड़ियों को आपको दे दूँ तो आप मुझे राशन देंगे? लकड़ियाँ? ठीक है बेटा, मैं इन लकड़ियों के बदले आपको दस चावल के दाने दे दूंगा।
फिर सनी की नजर में एक चमकता हुआ दाना दिखाई देता है। वो उस दाने को देखकर कालू से कहता है,
कालू अंकल, मुझे राशन नहीं चाहिए, मुझे वो चमकीली चीज चाहिए।
सनी कालू को इतना बोलकर वो चमकती हुई चीज अपने चोंच में लेकर वहां से चला जाता है। सनी को देखकर कालू कहता है,
अरे ये पक्षी कौन है जो इतने सारे लकड़ियों के बदले एक दाना ले गया है? अगर वो हर रोज मेरे दुकान पर आएगा तो मेरी किस्मत तो चमक उठेगी। मुझे लगता है कि ये पागल पक्षी है।
दूसरी तरफ सनी अपने घर पहुंच जाता है और अपनी माँ को वो चमकता हुआ दाना दिखाता है।
देखो माँ, मुझे क्या मिला है, चमकता हुआ दाना, कितना सुंदर दिखता है ना माँ।
सनी की माँ आश्चर्य होकर उस दाने को देखती है और सनी से कहती है, क्या तुमने लकड़ियों को बेचकर एक दाना लाया है? नालायक, मैंने तुझे लकड़ियां बेचकर घर के लिए राशन लाने कहा था और तूने लकड़ियों को बेचकर एक दाना लाया है। आज हम भूखे ही सोएंगे। तू किसी काम का नहीं है, निकम्मा है तो निकम्मा, ना जाने तुझे कब अकल आएगी, नालायक कहीं का। माँ की बातें सुनकर सनी को गुस्सा आ जाता है और वो एक सुनसान जगह पर जाकर बैठ जाता है।
मैं कुछ भी करूं, माँ कभी भी मुझसे खुश नहीं होती है। आज तो मम्मा ने मुझे नालायक और निकम्मा भी कह दिया। ये सब इस दाने की वजह से हुआ है।
ऐसा कहकर सनी उस दाने को गुस्से से नीचे फेंक देता है और वो दाना नीचे गिरते ही एक अंकुर में बदल जाता है और धीरे धीरे करके एक बड़ा पेड़ में बदल जाता है।
अरे ये क्या हो रहा है?
फिर पेड़ सनी को देखकर कहता है,
क्या तुमने ही मुझे नीचे फेंका था?
मैंने आपको नीचे नहीं फेंका है, मैंने तो दाने को नीचे फेंका था।
वही तो दाना अब तुम्हारे सामने है, वो एक बड़ा पेड़ बन चुका है, वो मैं हूँ।
सनी उदास होकर रोते रोते वहां से जाने लग जाता है।
रुको पक्षी, तुम क्यों रो रहे हो?
ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है।
जो कुछ सनी की माँ ने सनी को कहा वो सारी बात सनी पेड़ को बताता है। फिर वो पेड़ सनी को एक आम का फल देता है और उसे कहता है,
तुम रोवो मत, ये फल खा लो और घर जाओ अपनी माँ के पास।
ठीक है पेड़ जी, मैं ये फल मेरी माँ को दे देता हूँ।
सनी खुश होकर उस आम को लेकर अपनी मम्मा के पास जाता है।
मम्मा, ये लो फल।
तुम्हें ये फल कहाँ से मिला सनी?
मेरे एक दोस्त ने दिया है माँ ये फल।
फिर वो दोनों आम खाकर सो जाते हैं।
अगली सुबह सनी फिर से उस पेड़ के पास जाता है और उस पेड़ से कहता है,
पेड़ जी, आप मुझे आम दे सकते हो?
हाँ हाँ, ये लो एक आम।
सिर्फ एक ही आम? मुझे और थोड़े आम चाहिए।
नहीं नहीं, मैं तुम्हें सिर्फ एक आम ही दे सकती हूँ।
हाँ, मैंने ही तुम्हें नीचे फेंक कर बड़ा बना दिया था और तुम हो कि मुझे दो आम नहीं दे सकते।
मैं एक जादुई पेड़ हूँ, मैं हर रोज सिर्फ एक फल दे सकती हूँ।
तुम कहते हो कि तुम एक जादुई पेड़ हो और एक फल नहीं दे सकते। तुम झूठे हो, तुमको कोई जादुई पेड़ नहीं हो।
मैं सच में जादुई पेड़ हूँ, मगर मैं तुम्हें एक से ऊपर फल नहीं दे सकती। चाहे तो मैं तुम्हें ढेर सारे लकड़ियाँ दे सकती हूँ। मेरे पास ढेर सारे लकड़ियाँ हैं। तुम उन लकड़ियों को ले जाकर बेच सकते हो और अपने लिए एक घर भी बना सकते हो।
तो फिर ठीक है, मुझे लकड़ियाँ दे दो।
मैं तुम्हें लकड़ियाँ दूंगी, मगर मेरी एक शर्त है जो तुम्हें माननी होगी।
शर्त? कैसी शर्त? बताओ क्या शर्त है तुम्हारी?
शर्त ये है कि तुम्हें मेरी एक भी डाली नहीं काटनी है, चाहे जो हो जाए। अगर तुमने मेरी एक भी डाली काटी तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा, फिर मैं भी तुम्हें बचा नहीं पाऊंगी। सोच लो।
ठीक है, मैं तुम्हारी एक भी डाली को नहीं काटूंगा। अभी मुझे लकड़ियाँ दे दो।
सनी पेड़ की शर्त मानकर उन लकड़ियों को अपने माँ के पास ले जाता है।
माँ, इस लकड़ियों से हम हमारे लिए एक घर बनाएंगे।
बेटा, इतनी लकड़ियों से घर नहीं बनेगा, हम इसी घोंसले में रहेंगे और इन लकड़ियों को बेचकर अपना गुजारा करेंगे।
हम पहले हमारे लिए एक घर बनाएंगे माँ, और लकड़ियों की तुम फिक्र मत करो माँ। मेरे दोस्त के पास ढेर सारे लकड़ियाँ हैं, मैं हर रोज लकड़ियाँ ले आऊंगा।
ऐसा कहकर सनी हर रोज लकड़ियों को लाने लग जाता है। धीरे धीरे करके सनी अपने लिए एक छोटा सा और सुंदर सा घर बना लेता है।
अरे, इस घर को बनाने के लिए तो पंद्रह दिन गुजर गए। अभी मैं लकड़ियों को बेचूंगा।
फिर सनी उन लकड़ियों को कालू के दुकान पर ले जाता है।
कालू मामा, ये लकड़ियों को कितने दानों में लोगे?
ये लकड़ियाँ मैं पाँच दाने में लूँगा।
मगर कालू मामा, आप इन लकड़ियों को दस दानों में बेचते हो। मैंने देखा है आपको दस दाने चावल के लेते हुए।
अरे तुझे देना है तो दे, वरना निकल यहाँ से अपने लकड़ियों के साथ। इस दुकान का भाड़ा कैसे निकालूँगा अगर बिना मुनाफे के लकड़ियाँ ले लिया तो? जा कहीं और जाकर पूछ इन लकड़ियों के दाम।
ऐसा कहकर कालू सनी को वहाँ से भगा देता है। फिर सनी मन ही मन सोचता है,
क्यों ना मैं लकड़ियों की दुकान खोल दूं, मगर मेरे पास तो इतनी सारी लकड़ियां नहीं हैं, क्या करूं? हाँ, क्यों ना मैं उस जादुई पेड़ के कुछ डालियां काट लूं, फिर मैं दुकान रख सकता हूँ और अपना जीवन आराम से गुजार सकता हूँ। फिर मैं बहुत अमीर बन जाऊंगा।
सनी को लालच आ जाता है। फिर सनी अपने घर से कुल्हाड़ी लेकर उस जादुई पेड़ के पास जाता है।
सनी, ये तुम क्या कर रहे हो? और तुम्हारे हाथ में एक कुल्हाड़ी क्यों है? क्या तुम मेरे डालियों को काटने आए हो? तुम्हें याद तो है ना, तुमने मेरी शर्त मानी थी, यानी कि वादा किया था तुम मेरी डालियों को काटोगे नहीं।
हाँ, मैं तुम्हारी डालियों को काटने आया हूँ और हाँ, वो कुछ ही दिनों में फिर से उग जाएंगे।
नहीं नहीं, तुम ऐसा नहीं कर सकते, तुम्हें इसका अंजाम भुगतना पड़ सकता है। मेरी बात मानो, छोड़ दो ये जिद।
तुम मुझे डरा रहे हो, मैं डरने वाला नहीं हूँ। मैं तुम्हारी डालियों को काट कर और उन्हें बेचकर बहुत अमीर बन जाऊंगा।
ऐसा कहकर सनी उस पेड़ का एक डाली काट देता है। फिर सनी देखते ही देखते एक पेड़ में बदलने लग जाता है। वो जादुई पेड़ सनी को कहता है,
मैंने तो तुमसे पहले ही कहा था कि मेरी डाली काटी तो बहुत बुरा अंजाम होगा, अब भुगतो।
फिर वो जादुई पेड़ एक सुंदर पक्षी के रूप में बदलकर वहां से उड़ जाता है। दूसरी तरफ सनी रोने लग जाता है और एक बड़े और विशाल पेड़ में बदल जाता है। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि पेड़ों में भी होती है जान। हमें पेड़ों को काटना नहीं चाहिए, आखिर उन्हें भी दर्द होता है। हम पेड़ों को काटने से हमारा पर्यावरण खराब हो सकता है। हमें पेड़ों को काटना नहीं चाहिए। ये कहानी एक सुंदर और हरे भरे जंगल की है।
उस जंगल में सारे पक्षियां बहुत खुशी खुशी से रहते थे। जंगल में एक चील था जो उस जंगल का राजा था। वो राजा बहुत ईमानदार था, जिसकी वजह से वहाँ की प्रजा उस राजा की बहुत इज्जत करते थे। इसी तरह से कुछ दिन बीत जाते हैं। उस जंगल में अब गर्मियों का मौसम चल रहा था। एक दिन रानी चिड़िया बबलू चिड़ा से कहती है, बबलू जी आज तो सुबह से हमारे घर पर तो पानी नहीं आ रहा है, आप जाकर कबूतर भैया से पूछो ना कि उनके घर पर पानी आ रहा है या नहीं।
ठीक है रानी चिड़िया, मैं पूछ कर आता हूँ।
बबलू चिड़ा के घर के पास ही कबूतर का घर भी था। बबलू चिड़ा कबूतर के घर जाता है।
कबूतर, क्या तुम्हारे घर पर पानी आ रहा है? जरा देखो तो।
अरे नहीं बबलू, सुबह से मेरे घर पर भी पानी नहीं आ रहा है, मैंने अभी तक नहाया भी नहीं है।
हमारे घर पर भी पानी नहीं आ रहा है, आज से पहले तो ऐसा कभी नहीं हुआ। चलो कबूतर, किसी और पक्षी से पूछते हैं।
हाँ हाँ चलो चलो चलते हैं।
फिर वे दोनों बुलबुल के पास जाते हैं।
अरे बबलू मौसी, क्या आपके घर पर पानी आ रहा है? हमारे घर पर तो सुबह से पानी नहीं आ रहा है।
मैं तुम्हें क्या बताऊं पक्षियों, मैं तो खुद ही बहुत परेशान हूँ। सुबह से मेरे घर भी पानी नहीं आ रहा है। मैं अपना चूल्हा चौका बंद करके बैठी हूँ। सुबह से एक कप चाय भी नहीं पी है मैंने। मेरा गला पूरी तरह से सूख चुका है। पानी पीने के लिए भी एक बूंद पानी भी नहीं है मेरे घर में।
ये सब क्या हो रहा है बबलू, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
चलो कबूतर, यही आगे कालू कौवे का घर है, शायद उसके घर पर पानी आ रहा होगा।
चलो चलते हैं।
बबलू चिड़ा, कबूतर और बुलबुल मिलकर कालू कौवा के घर जाते हैं।
कालू टक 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 टक, कालू टक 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 टक।
अरे क्या हो गया? तुम सब पक्षियां मेरे घर पर क्यों आए हो? क्या मुझसे कोई काम था?
अरे कोई काम नहीं है, वो सब छोड़ो और जरा अपने घर के अंदर जाकर देखो तो कि तुम्हारे घर पर पानी आ रहा है या नहीं।
अरे यही तो सुंदरी भी कह रही थी कि सुबह से पानी नहीं आ रहा है। वो तो मुझसे कह रही थी कि बाकी पक्षियों से पूछकर देखो।
अरे कालू के घर पर भी पानी नहीं आ रहा है। इसका मतलब है कि जंगल में किसी के घर में भी पानी नहीं आ रहा है।
लगता है हम सबको मिलकर हमारे जंगल के राजा जी से बात करनी चाहिए।
चलो पक्षियों, हम सब मिलकर राजा जी के पास चलते हैं इस समस्या को लेकर।
कालू जी, मैंने आपके लिए नींबू शरबत बनाया है, पी लीजिए।
अरे कालू कौवे, तुम तो कह रहे थे कि तुम्हारे घर पर पानी नहीं आ रहा है, तुम्हारी पत्नी शरबत पीने को बोल रही है।
सच बोल कालू।
मैं तो आपके साथ मजाक कर रहा था, मेरे घर पर तो पानी आ रहा है।
कालू, ये कौन सा मजाक है जो तुम हमारे साथ कर रहे हो? सुबह से हम सब इतने परेशान हैं।
अभी वो बातें छोड़ो, कल से तुम ही हमें पानी दे दो। जब तक हमारे घरों में पानी नहीं आ जाता, हम तुम्हारे घर से पानी ले जाया करेंगे।
नहीं नहीं, मैंने क्या पानी का ठेला लगाया है जो तुम सब पक्षियों को पानी बांटते जाओ? मुझसे नहीं हो पाएगा, जाओ यहाँ से।
चलो भाई चलो, हम राजा जी के पास चलते हैं।
फिर सब पक्षियां मिलकर राजा जी के पास जा रहे होते हैं और वो पक्षियां रास्ते में जाते वक्त देखते हैं कि कुएं का पानी पूरी तरह से सूख चुका था।
वो देखो कबूतर, नदी का पानी पूरी तरह से सूख गया है। नदी में तो पानी नहीं है, तो भला हमारे घरों में पानी कैसे आएगा?
फिर वो सारे पक्षियां राजा जी के पास आते हैं और राजा जी से कहते हैं,
राजा जी, हमारे घरों में पानी नहीं आ रहा है।
हाँ बुलबुल, मुझे पता है, मेरे मोहल्ले में भी पानी नहीं आ रहा है। मैंने बिना नहाए आज राज सिंहासन पर बैठा हूँ।
तो सिर्फ कालू कौवे के घर पर ही पानी आ रहा है, सिर्फ वही हमें पानी दे सकता है।
हाँ, अब वही हम सबको पानी दे सकता है।
मगर राजा जी, वो हमें पानी देने से इनकार कर रहा है।
मैं उस कालू कौवे से बात करता हूँ, चलो चलते हैं कालू कौवे के पास।
फिर सब मिलकर कालू कौवे के पास जाते हैं।
अभी सिर्फ तुम्हारे घर पर ही पानी आ रहा है, इसीलिए अभी जंगल के सारे पक्षियों को पानी सिर्फ तुम ही दे सकते हो। तुम्हें ही पानी देना पड़ेगा सब पक्षियों को।
राजा जी की बातें सुनकर कालू कौवा मान जाता है कि वो सब पक्षियों को पानी दे देगा।
ठीक है, मैं सब पक्षियों को पानी दे दूंगा। हर रोज एक पक्षी दो दाने चावल के देने होंगे।
कालू तो था ही बहुत लालची।
अरे ये क्या कह रहे हो, अभी तुम हमें पानी बेचोगे?
अरे कालू कौवे, कोई पानी के लिए दाना मांगता है?
और मौसी, अगर तुम्हें पानी चाहिए तो मुझे दो दाने चावल के देने होंगे।
देखो कालू, तुम मजबूरी का फायदा उठा रहे हो, ऐसा कोई करता है भला?
मुझे कुछ नहीं सुनना है राजा जी, मैं आपसे कोई दाने नहीं लूंगा, मगर बाकी पक्षियों से मुझे पानी के बदले दाने चाहिए।
अब जंगल के पक्षियों को पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, जिसके कारण जंगल के सब पक्षियां कालू को दो दाने चावल के देकर पानी लिया करते थे। इसी तरह से कुछ दिन बीत जाते हैं। फिर जंगल के पक्षियां राजा जी के पास आते हैं। देखिए राजा जी, हम हर रोज कालू को दो दाने देकर पानी नहीं ला सकते। कुछ पक्षियां दाना ढूंढ भी नहीं पा रहे हैं इस गर्मी के मौसम में, और कालू ने दाना भी अब बढ़ा दिया है। अब हमसे ये नहीं हो पाएगा, इसका कोई ना कोई हल तो आपको निकालना होगा।
ठीक है, मैं आज अपने दोस्त उल्लू के पास जाता हूँ और उससे कहता हूँ कि वो मेरे राज्य में कुछ पानी दे दे।
फिर राजा जी दूसरे जंगल जाकर वहां के उल्लू महाराज जी से बात करते हैं।
प्रणाम राजा जी, आप हमारे जंगल में क्या कोई परेशानी आ गई है?
जी उल्लू महाराज, हमारे जंगल में एक बूंद भी पानी नहीं है। सारे कुएं और नदियां सूख गए हैं। अगर आप हमारी मदद कर दे तो हम जीवन में आपके आभारी रहेंगे।
अच्छा, तो ये समस्या है आपकी, कोई बात नहीं, हम आपकी समस्या को हल कर देंगे। हमारे नदी का पानी आपके नदी को हम मोड़ देंगे, इससे आपकी नदी पर पानी आ जाएगा और आपके राज्य के पक्षियां उस पानी को इस्तेमाल कर सकते हैं।
राजा जी अपने दोस्त उल्लू से मदद मांगकर वहां से चले जाते हैं। कुछ दिन बाद अब जंगल में बारिश होने लग जाती है और नदी कुएं भर जाते हैं, जिससे सब पक्षियों के घर में पानी आना शुरू हो जाता है और फिर से वो जंगल हरा भरा हो जाता है। जंगल के पक्षियां अब हंसी खुशी से रहने लग जाते हैं।